पंजाबी सिंगर सिध्धु मुसेवला तो आज हमारे बीच में नहीं हैं लेकिन उनकी मौश से जुड़े कई बड़े खुलासे लगातार हो रहे हैं ताजा जानकारी के मताबिक पंजाब में हुई सिध्धु मुसेवला की हत्या के तार उत्तर परदेश के आयोध्या से भी जुड़ते नजर आ रहे हैं मुसेवला हत्यकांड में एक अस्थानी नेता का नाम भी सामने आ रहा है कौन है वो नेता जिसने सिध्धु मुसेवला हत्यकांड अंजाम देने वाले आरूपियों को शरंदी थी इसके बारे में आज हम आपको बताएंगे लेकिन इस खबर ने एक बार फिर से मुसेवला के चाहने वालों के जख्मों पर नमक शुकने का काम कर दिया है पंजावी सिंगर सिध्धु मुसेवला का नाम सुनते ही उनके गाये एक से बढ़कर एक शांदार पंजावी गाने जहन में कौन उठते हैं साथ ही याद आता है 29 माई का वो काला दिन जब मुसेवला की अपने ही गाव में दिन तहाले पेरहमी से हत्या कर दी गई थी पंजावी इंडस्ट्री के भरते सितारे ने छूटी सी उमर में देश ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में बड़ा नाम और मुकाम बना लिया था लेकिन पंजावी सिंगर की मौत ने पूरे देश को जगजोर कर रख दिया था पंजावी सिंगर की हत्या में लौरेंस बिष्णो यैसे बड़े गंगेश्टर का नाम भी सामने आया जो कई सालों से जेल में बंद है इसके बावजुद उसने इस हाई प्रोफाइल हत्याकांड को अंजाम दिया ताजाज जानकारी की माने तो मुसेवला की हत्या की प्लानिंग यूपी में रचे जाने की बात सामने आई है इस बड़े खुलासे में पहली बार मुसेवला के शूटरस की फोटो सामने आई है बताय जा रहा है कि मुशेवाला पर फाइरिंग करने से पहले शूटरस लगनाव और अयोध्या घुमने आय थे और यहीं पर सबीर शूटरस की ट्रेनिंग हुई थी बताया ये भी जा रहा है कि इन शूटरस ने यूपी में भी किसी बड़ी वारदात को अंजाम देना था लेकिन वो असफल रहे जिसके बाद मुशेवाला की हत्या का प्लान बनाया गया मुशेवाला हत्यकान से जुड़े इस खुलासे में सामनी आया है कि करिब साथ शूटर अयोध्या में एक अस्थानिय निता के फार्म हाउस में ठहरे थे इन तस्वीरों में सचिन विश्णोई, सचिन भिवानी और कपेल पंडित साफ नजरार हैं सचिन विश्णोई, लौरेंस का भांजा है और मुशेवाला हत्यकान का मास्टर माइंड है सुत्रों की माने तो मुशेवाला के शुटरस की ये फोटो बाहु बलीनिता विकास सिंग के ठिकाने पर मौजूद्गी के वक्त की है इन तमाम फोटो में सचिन विश्णोई, कपिल पंडित, सचिन भिवानी समेत कई गैंगेस्टर नजर आ रहे हैं इतना ही नहीं इन शुटरस ने यहीं हत्यारों की खेप तयार की थी हत्याकान के बाद सचिन विश्णोई दुबई के रास्ते फरजी पासपोर्ट का इस्तमाल करके अजर बैजान भाग गया था लेकिन बाके शुटरस पकड़े गए फोटो में आप देख सकते हैं कि कैसे यह शुटरस विदेशी हत्यारों की नवाईश कर रहे हैं यह एडवांस से टेकनलोजी वाले हत्यारों की खेप मुसे वाला हत्यकान की साजिश और बैक अप हत्यार के तोर पर इस्तेमाल करने के लिए इकठा किये गए थे यही वज़ा है कि जल्द सचिन विश्णोई को दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल अयोध्या लेकर आईगी और वहां उससे पूछताच करेगी लॉरेंस विश्णोई का भांजा सचिन इस वक्त स्पेशल सेल की रिमान पर है हाली में स्पेशल सेल की टीम सचिन विश्णोई को अजर बैजान से पकड़ कर वापस इंडिया लेकर आई है आपको याद दिला दें कि पंजाबी गायक सिद्धू मुसेवाला की बीते साल 29 मै को पंजाब के मनसा जिले में गोली मार कर हत्या की गई थी हत्यकान को अंजाम देने वाले शूटरस ने मुसेवाला पर 30 राउंड से ज़्यादा गोलिया चलाई थी पंजाब राजज्य सरकार की ओर से सिद्धू मुसेवाला की सुरक्षा खटाए जाने के ठीक एक दिन बाद ही इस हत्याकान को अंजाम दिया गया था जाँच में ये भी सामने आया था कि मुसेवाला की हत्या से पहले शूटरों ने उनकी रेकी की थी बिश्णोई गैंग के एक्टिव मेंबर गोल्डी बराड ने फेस्बुक पोश्ट करके हत्या की जिमदारी ली थी बराड ने कहा था कि अपने एक साथी की हत्या का बदला लेने के लिए ये मडर किया गया था वहीं लॉरेंस बिश्णोई ने भी एक नीजी चैनल को दिये इंटरिव्य में ये कबोल किया था कि उसके गैंग नहीं अपने साथी की मडर का बदला लेने के लिए मुसे वाला की हत्ता की थी गोल्डी बरार ने इस हत्ता कांड की पूरी प्लानिंग की थी लेकिन फिलहाल वो फरार है और देश की सुरक्षा एजंसियों को उसकी तलाश है